Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। जैसा कि आपको पता है कि आपके वार्षिक परीक्षा यहाँ पर आ चुकी हैं, तो हम यहाँ पर कक्षा 7वीं के गणित पेपर का वार्षिक 2021-22 का जो पेपर है उसको देखने वाले हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो पूर्णांक रहने वाला है वो आपका 100 नंबर का है और यहाँ पर समय रहने वाला है वो 3 घंटे दिए गए हैं। तो पिछले वाले वीडियो में हमने यहाँ पर आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनका सोल्यूशन यहाँ पर देख लिया था क्वेश्चन नंबर 4 तक का। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 5 से सोल्यूशन देखने वाले हैं, तो आप अच्छे से देख लीजिएगा। यदि आपको इसके ऑब्जेक्टिव देखना तो पिछले वाले वीडियो में आप जाकर उसे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर या फिर आई कर यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, ऊपर यहाँ पर चिन्ह आ रहा होगा, तो आप उस पर दबा कर भी इसको देख सकते हैं, ठीक है। आज हम पाँचवें क्वेश्चन से देखने वाले हैं, तो इनके सोल्यूशन आप देख लीजिएगा, अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। यदि कोई डाउट आता है तो कमेंट में जाकर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हमें 15 नंबर एक क्वेश्चन है, यहाँ पर कोई 5 क्वेश्चन ही करने हैं, ठीक है। 3-3 नंबर का एक क्वेश्चन है, तो यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से आपको कोई 5 क्वेश्चन करने हैं, 8 या 10 क्वेश्चन दिए गए हैं। तो आज हम देखते हैं पाँचवें से पहले से, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, अच्छे से नोट डाउन करते चलना है। तो पहला हमारा क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया, पाँचवें का पहला क्वेश्चन दिया गया, उसका हल दिया गया, ठीक है। यहाँ पर तो आंसर देखते चलना है। तो ये दूसरा है इसका, पाँचवें का दूसरा, तो यहाँ पर देखते चलिए अच्छे से, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देख लेना है। तो ये दिए गए हैं, पूरक कोण किसे कहते हैं, तो यहाँ पर पूरक कोण होता है 90 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर दो बराबर कोणों के बारे में कहा है तो 2 लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पर एक्स एक्स जुड़ जाएंगे तो दो एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर 2 यहाँ पर गुणा में है तो कहाँ पहुँचेगा, बटे में 2 से इससे भाग में दे देंगे अपन, तो कितना बचेगा आपका 45। अगला देखते हैं, तो अगला सवाल है तीसरा इसी का, पाँचवें का तीसरा क्वेश्चन है, तो यहाँ पर देख लेना। तो ये दिया गया है आपका, ये इसका चौथा छोड़ दिया है, पाँचवा दिया गया है यहाँ पर, तो इसको भी अच्छे से नोट डाउन करते चलिए। तो ये दिया गया है आपका क्षेत्रफल के बारे में, ऐसा सूत्र है आपका, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई होती है इसका, ये क्षेत्रफल दिया है। इनमें से केवल हमें 5 क्वेश्चन नोट डाउन करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 5 हो चुके होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर ये देख लीजिए, अभी उसी के है पाँचवें का, ठीक है। तो पाँचवें के यहाँ पर ये 8 क्वेश्चन में से हमें कोई 5 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर केवल 5 ही नोट डाउन करेंगे। तो इसके बाद देख लीजिए, ये इसी का पाँचवें का ये सातवां क्वेश्चन है, ठीक है, सातवां क्वेश्चन है। तो इसको देख लीजिए, ये पाई बोलते हैं, ये दो लाइनें खिंची हुई हैं, यानी इस प्रकार की ये लाइनें होती है ना, पाई बोलते हैं, इसका मान होता है 22/7, ठीक है। तो यहाँ पर इसको देख लीजिएगा, इसी का यहाँ पर 5 क्वेश्चन हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखने वाले हैं हम छठवां क्वेश्चन, ठीक है। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 6, तो इसको देख लेते हैं। तो छठवां वाला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, कंप्लीट यहाँ पर देख लीजिए इसको। तो किस प्रकार से करना है, यहाँ पर ये सूत्र दिया गया है उसी में सवाल में, ठीक है। यहाँ पर तो इसका ये दिया गया है ए माइनस बी यहाँ पर दिया गया है, इसके मान दिए गए हैं, इनको मान को रख देना है इसमें। तो आप इसको हल करेंगे तो आपके जो बराबर आ जाएंगे, तो ये आपका सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिद्धि करना था इसे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 7 क्या दिया जाएगा हमारा, इसमें हमसे पूछा माध्य, तो माध्य का सूत्र होता है योग बटे संख्या, ठीक है। तो यहाँ पर योग टोटल होगा जाएगा, सभी संख्याओं को जोड़ देंगे, तो यहाँ पर हो गया है कितना आपका 282, और कितनी संख्या है टोटल हमारी? छः। छः से भाग देंगे इसमें तो आंसर हमारा आने वाला है कितना? सैंतालीस, ठीक है। तो अच्छे से नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन नंबर हमारा आठवां है। तो आठवां क्वेश्चन दिया गया है, इसमें क्या दिया गया है आठवें क्वेश्चन में? हमें वृत्त की परिधि दी गई थी, तो वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, ठीक है। यहाँ पर पाई का मान बाईस बटे सात होता है, तो यहाँ पर गुणा की संख्या यहाँ बटे में पहुँच जाएगी आपकी, और इसको आप काटेंगे, इसका भाग देंगे तो इतना आ जाएगा आपका उनचास बटे दो, या फिर आप दशमलव में भी दे सकते हैं भाग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। तो नौवां क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, ये रहा नौवां क्वेश्चन। तो नौवां क्वेश्चन दिया गया है घातांक के रूप में हमें लिखना था सही, तो यहाँ पर देख लीजिए अच्छे से। चार का मतलब होता है घात दो, दो की घात दो, यहाँ बत्तीस का मतलब होता है दो की घात पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर ये कर लेंगे आप, गुणनखंड करके लिख लेना, ठीक है। अब यहाँ से देख लीजिए, तो यहाँ पर दो दो के कितने हैं, पाँच है। यहाँ पर जो घात लगी है तो इसका मतलब होता है पाँच बार लिखा, ऊपर भी पाँच बार लिखा है, यहाँ तीन ये लिखे हुए हैं, दो यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो इससे ये कट जाएगा। ऊपर लिखा है चार की, यहाँ पर तीन की घात चार लिखी यहाँ पर, और यहाँ पर एक तीन का है तो कम हो जाएगी, एक घात कम हो जाएगी तो कितनी बचेगी हमारी, तीन की घात तीन। तो अच्छे से देख लीजिएगा इसे, या फिर आप जितनी घात लगी हो उतनी बार खोल लेना, फिर काट के आप इसको हल कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, इसको गुणा कर लेना आप अच्छे से। तो गुणा करना तो आपको आता ही होगा, तो इसे देख लीजिएगा, ठीक है। बहत्तर बराबर बहत्तर हो जाएगा, तो ये प्रूव्ड हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो क्या दिया गया है इसमें, हमें दो त्रिभुज दिए थे, उसमें हमें मान पूछा, ठीक है। इसमें त्रिभुज वगैरह का मान दिया होगा, तो आप अच्छे से देख लीजिए इसका, इस प्रकार से हमें हल करना था, ठीक है। तो ये हमसे पूछा होगा समपूरक कोण पूछे होंगे, समपूरक कोण का मान कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री, मतलब दोनों कोणों को जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री आना चाहिए। तो यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर एक सौ पाँच है, तो इस साइड जाएगा तो ये घट जाएगा, तो कितना आ गया पचहत्तर। इसमें भी ऐसा ही हुआ है, इसमें घट गया तो कितना बचा आपका एक सौ पाँच। तो अच्छे से देख लेना, ये ग्यारहवें का ए और बी है, मतलब ये दिए गए हैं दो चित्र, उनके आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर बारह है, तो बारहवें का अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। बारहवें का हल देख लीजिए पहले। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर बारह। एक लीटर पेट्रोल में कितनी दूरी तय करता है, सोलह, ठीक है। तो इसके बाद दो सही तीन बटा चार लीटर में कितनी दूरी तय करेगा, तो आप जानते हैं कि जैसे एक पेंसिल है वो सोलह रुपये की आती है, तो आपकी दो पेंसिलें लेनी है तो आपकी कितने की आएंगी लगभग, तो यहाँ पर बत्तीस रुपये की आ जाएंगे। तो इसी प्रकार से इसका सवाल करना है, ठीक है। तो ये सही बदल सकते हैं, चार का दो बार करो गुणा, चार दूनी आठ, आठ में तीन जोड़ दोगे तो कितने हो जाएंगे ग्यारह, ग्यारह बटे कितना आ जाएगा चार। तो यहाँ इसका गुणा करेंगे हम इस साइड, तो यहाँ पर करोगे तुम तो इस साइड चार से काट दोगे, चार चौका सोलह हो जाएगा, चार गुणा करेंगे तो कितने आ जाएंगे हमारे चवालीस किलोमीटर। आप आठ में है तो इतने तो जानते ही होंगे आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर तेरह। तो यहाँ पर ये त्रिभुज दिया गया है, तो इसको अच्छे से देख लीजिए, ये समकोण त्रिभुज बोलते हैं इसे। इसमें फॉर्मूला होता है, ये कर्ण होती है हमारी, ये लंब होता है और ये आधार होता है, ठीक है, लिख लीजिएगा। तो यहाँ पर फॉर्मूला होता है कर्ण का वर्ग बराबर, यानी कर्ण की घात दो बराबर लंब की घात दो प्लस आधार की घात दो, ये फॉर्मूला होता है कर्ण की घात दो बराबर लंब की घात दो प्लस आधार की घात दो। तो यहाँ पर देखेंगे इसका वर्ग करेंगे चौबीस का तो पाँच सौ छिहत्तर, सौ का हो जाएगा इसका वर्ग। इसके बाद इन दोनों में जोड़ देंगे तो यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, तो यहाँ पर तीन, यहाँ पर हो जाएगा छः सौ छिहत्तर, जो ये कितने का वर्ग होता है आपका छब्बीस का। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा हमारा छब्बीस। अगला क्वेश्चन दिया गया चौदह, तो चौदहवां क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें हमसे पूछा था कि सबसे मतलब किसने अधिक फल फल खरीदे। तो ध्यान रखेंगे श्यामा ने फल खरीदे थे पहले पाँच किलो तीन सौ ग्राम, फिर तीन किलो ढाई सौ ग्राम, ठीक है। तो इनको जोड़ देंगे, यहाँ पर सरला ने खरीदे थे चार किलो अस्सी ग्राम और यहाँ पर चार किलो डेढ़ सौ ग्राम, इनको दोनों को जोड़ देंगे, फिर देखेंगे किसका ज़्यादा आ रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे ये आठ किलो पाँच सौ पचास है और ये आठ किलो नौ सौ पचास है। तो किसने सबसे ज़्यादा खरीदे थे, सरला ने। तो बस यहाँ पर लिख लेंगे, ईजी है कि सरला ने सबसे अधिक फल खरीदे थे। अगला क्वेश्चन दिया गया हमारा, तो इसको देख लेते हैं। तो इसमें क्या होता है पंद्रहवां क्वेश्चन, तो इसमें जो बाह्य कोण का मान होता है वो अंदर जो कोण है ना दो, यानी कि योगफल के बराबर होता है, ठीक है। तो बाहर का कोण जो होगा इन दोनों कोणों के योगफल के बराबर होगा। तो यही आपका सूत्र है इसका। तो देख लीजिए यहाँ पर ये दिया गया, यहाँ पर अच्छे से देख लीजिए। तो यहाँ पर जो बाह्य कोण एक्स है ना, एक्स का मान होगा तो इन दोनों के योग के फल के बराबर होगा। तो अच्छे से कर लीजिएगा, जोड़ देना तो आंसर आपका आता जाएगा। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का हम अथवा देखने वाले हैं। तो ये आप जानती हैं, हाल पिछले सवाल में देखा था हमने, बहुलक किसे कहते हैं, जो सबसे अधिक बार आया है उसे बहुलक कहते हैं। जैसे मान लीजिए, जैसे कोई भी संख्या दी गई यहाँ पर, ये दे दिया सवाल मान लीजिए, तो इसमें सबसे ज़्यादा बार क्या आया है, एक आया है ना दो बार, तो ये दो बार आया है तो यही बहुलक हो जाएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा बार जो आता है उसे बहुलक कहते हैं। और औसत किसे कहते हैं या माध्य किसे कहते हैं, सबको जोड़ दीजिए। और कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच संख्या है, तो पाँच से भाग दे देंगे, वही आपका माध्य हो जाएगा। तो इसमें माध्य कितना आ रहा है आपका चौदह दशमलव ग्यारह। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्रह। तो ये रहा हमारा सत्रह का अथवा। तो सत्रहवें के अथवा में देख लीजिए क्या लिखा है, वर्ग का परिमाप यहाँ पर दिया गया। वर्ग का परिमाप क्या होता है, चार गुणित भुजा, चार यहाँ पर गुणा में है तो बटे में जाएंगे तो यहाँ पर कट जाएंगे तो अस्सी आ जाएगा। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा गुणित भुजा या भुजा की घात दो, तो बस गुणा कर लेंगे आप तो आठ नहीं चौंसठ हो जाएगा और दो जीरो को दो जीरो, तो यहाँ पर आंसर निकल आएगा। अगला देखेंगे अठारहवां क्वेश्चन, तो अठारहवें का अथवा देख लेंगे। तो यहाँ पर लिखा है दो की घात छः, यानी दो को कितनी बार लिखना है, छः बार, और फिर उसका गुणा कर देना, तो कितना आ जाएगा आंसर आपका चौंसठ। यहाँ पर नौ को कितनी बार लिखना है, तीन बार लिखोगे तो कितना हो जाएगा सात सौ उनतीस। तो ये हमारा इतने का आंसर हो चुका है। अगला क्वेश्चन देखने वाले हैं, यहाँ पर ये दिया था इसका अथवा ध्यान रखना है। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन उन्नीसवां। तो उन्नीसवें में क्या दिया गया है आपका क्वेश्चन, तो इसको अच्छे से पढ़ लेना है। और बीसवां क्वेश्चन देख लीजिए, इसको भी अच्छे से पढ़ लेना है। तो ये रहा, यदि इनके अलावा आपको सोल्यूशन चाहिए इसके अथवा के सहित तो, तो आप कमेंट में जाकर कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है उन्नीसवां क्वेश्चन का सोल्यूशन, तो देख लीजिए यहाँ पर। और ये दिया गया हमारा क्वेश्चन नंबर बीस का सोल्यूशन, तो इसको भी अच्छे से देख लीजिए। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।